अब इस प्लेलिस्ट की लास्ट वीडियो में हम Cucurbitaceae Family या फिर Gourd Family स्टडी करेंगे। इस फैमिली के मेंबर्स को जनरली कुकुरबिट्स नाम से बुलाया जाता है और इन्हें ज़्यादातर वेजिटेबल के तौर पे और फ्रूट्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इस फैमिली में 117 के करीब जेनेरा और 825 के करीब स्पेशीज़ है। इस फैमिली के ज़्यादातर मेंबर्स एनुअल या फिर पेरेनियल हर्ब्स होते हैं। बात करते हैं इस फैमिली के वेजिटेटिव कैरेक्टर्स की, तो क्योंकि ये डाइकॉट है तो इनमें आपको टैप रूट देखने को मिलेगी और कुछ केसेस में ये रूट्स वाटर और फूड मटेरियल के स्टोरेज की वजह से थिक दिखाई देती है। इस फैमिली के मेंबर्स की स्टेम हर्बेशियस और ब्रांच्ड होती है। इस फैमिली में आपको वेल वर्गीय पौधे दिखाई देंगे जो किसी सपोर्ट के सहारे ऊपर चढ़ जाते हैं, मतलब कि इनमें ज़्यादातर मेंबर्स जो है वो क्लाइंबर्स है। लीव्स की बात करें तो यहाँ पे पेटियोलेट लीव्स होती है जिनमें पेटियोल लंबी और हॉलो होती है। ये सिंपल और लोब्ड लीव्स है जिनमें स्टिप्यूल्स नहीं होते हैं। लीव्स में रेटिकुलेट वेनेशन दिखाई देगा, जनरली पामेटली वेंड, और ये अल्टरनेट फाइलोटैक्सी दिखाएंगे। फिर एक खास बात जो आपको इन प्लांट्स में दिखाई देती है वो है टेंड्रिल्स। इन्हीं की मदद से ये प्लांट्स सपोर्ट को पकड़कर ऊपर चढ़ते हैं। अब वेजिटेटिव कैरेक्टर्स के बाद इस फैमिली के Reproductive Characters हम देखते हैं। यहाँ ज़्यादातर मेंबर्स में एक ही प्लांट पर मेल और फीमेल फ्लावर्स अलग-अलग जगह पर प्रोड्यूस होते हैं, मतलब majority of the cucurbits are monoecious. इनमें मेल फ्लावर की संख्या फीमेल फ्लावर से बहुत अधिक होती है। इनमें सेक्स रेशियो मतलब male is to female flower ratio 25 to 30 is to 1 से लेकर 15 is to 1 तक हो सकता है। फिर कुछ मेंबर्स ऐसे भी होते हैं जिनमें एक प्लांट पर सिर्फ मेल फ्लावर्स और दूसरे प्लांट पर सिर्फ फीमेल फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं, मतलब कि वो डायोशियस प्लांट्स है। एग्जाम्पल के तौर पे याद रखिए परवल, कुंदरू और कंटोला। हो सकता है आप इसे और किसी नाम से जानते हो, इसलिए मैंने इनका इंग्लिश नेम और बॉटेनिकल नेम दोनों भी यहाँ मेंशन किया हुआ है। फिर कुकुम्बर की कुछ वैरायटीज ऐसी है जिनमें एक ही प्लांट पर अलग-अलग जगह पर फीमेल फ्लावर और बाइसेक्सुअल फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं, मतलब ये वैरायटीज गाइनोमोनोशियस फॉर्म्स है। उसी तरह मस्क मेलन और वाटरमेलन के कुछ कल्टीवर्स में एक ही प्लांट पर अलग-अलग जगह पर मेल फ्लावर्स और बाइसेक्सुअल फ्लावर्स लगते हैं, मतलब ये वैरायटीज एंड्रोमोनोशियस फॉर्म्स है।
आखिर में याद रखिए कि कुछ मेंबर्स में आपको एक ही प्लांट पर मेल, फीमेल और बाइसेक्सुअल फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हुए दिखाई देंगे और इस कंडीशन को कहते हैं Trimonoecious कंडीशन। भले ही आपको ये सारी कंडीशंस इस फैमिली में देखने को मिले, पर ज़्यादातर मेंबर्स इस फैमिली के मोनोशियस होते हैं। अब इन्फ्लोरेसेंस और फ्लावर की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादातर सॉलिटरी फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं, मतलब ये फ्लावर्स सिंगली प्रोड्यूस होते हैं। पर अगर कुछ मेंबर्स में फूलों का गुच्छा दिखे तो वो रेसेमोज भी हो सकता है या फिर साइमोज इन्फ्लोरेसेंस भी हो सकता है। अब इंडिविजुअल फ्लावर्स की बात करें तो जैसे कि मैंने कहा यहाँ यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं, तो इसका मतलब हुआ कि यह इनकम्प्लीट फ्लावर है। ये फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक और पेंटामेरस होते हैं, जिनमें इंफेरियर ओवरी होती है, मतलब कि एपिगाइनस कंडीशन है यहाँ पे। मेल फ्लावर्स में पांच फ्यूज्ड सेपल्स होंगे जो कि इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन दिखाएंगे या फिर क्विनक्विनिकल एस्टिवेशन भी हो सकता है। फिर यहाँ पेटल्स भी पांच रहेंगे जो कि फ्यूज्ड होते हैं और ये वेलवेट या फिर इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन दिखाएंगे। स्टेमन्स भी पांच होंगे जो फ्यूज्ड होंगे। स्टेमन्स तीन से पांच के बीच में भी हो सकते हैं। इनमें डायथेकस एंथर्स होंगे। कुछ मेंबर्स में ये पांच स्टेमन्स इस तरह से फ्यूज होते हैं कि दो दो स्टेमन्स चिपक कर दो पेयर्स बनाते हैं और एक स्टेमन अकेला होता है। फिर मेल फ्लावर में गाइनोशियम जो है वो एक तो एब्सेंट होंगी या फिर रूडिमेंट्री होंगी। अब फीमेल फ्लावर के बारे में जानते हैं। फीमेल फ्लावर में भी मेल फ्लावर की तरह ही पांच फ्यूज सेपल्स होंगे जो क्विनक्विनिकल एस्टिवेशन बताएंगे या फिर इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन दिखाएंगे, और यहाँ भी पांच फ्यूज पेटल्स होंगी जो वेलवेट या फिर इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन दिखाएंगी। अब क्योंकि ये फीमेल फ्लावर है तो यहाँ पे स्टेमन्स तो एब्सेंट रहेंगे या फिर यहाँ पे आपको स्टेमिनोड्स भी दिख सकते हैं। गाइनोशियम की बात करें तो female flowers have three spreading stigma lobes, single style and inferior ovary. यहाँ ट्राइकर्पेलरी सिनकार्पस कंडीशन होती है। फीमेल फ्लावर को मेल फ्लावर से आप बहुत इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो। फीमेल फ्लावर में आपको सेपल्स और पेटल्स के नीचे फ्रूट के आकार की ओवरी दिखाई देंगी। ओवरी में जो ओव्यूल्स है वो पैराइटल प्लासेंटेशन दिखाते हैं। फर्टिलाइजेशन के बाद जो फ्रूट बनता है वो जनरली पेपो टाइप का ही होता है। अगर आपको याद हो तो सिंपल फ्लेशी फ्रूट में हमने पेपो के बारे में पढ़ा था। कुछ मेंबर्स इस फैमिली के ऐसे भी होते हैं जिनमें पेपो फ्रूट नहीं बनता है, जैसे वाइल्ड ककुम्बर, मारा मैक्रोकार्पस, इनमें कैप्सूल टाइप का फ्रूट बनता है।
जनरली इस फैमिली के मेंबर्स के जो सीड्स होते हैं वो डाइकॉटिलेडनस और एंडोस्पर्मिक होते हैं और वो फ्लैट होते हैं। पर क्लाइंबिंग गॉर्ड मतलब एल्सोमिट्रा मैक्रोकार्पा, इनमें कुछ अलग ही सीड्स बनते हैं। They produce one of the largest winged seeds. अब इन सब फीचर्स को ध्यान में रखकर हम इस फैमिली का Floral Formula लिखते हैं। तो पहले हम मेल फ्लावर का Floral Formula लिखते हैं। ये फ्लावर्स ब्रैक्टिएट भी हो सकते हैं या फिर ई ब्रैक्टिएट भी हो सकते हैं। ये एक्टिनोमॉर्फिक है, मेल फ्लावर है, यहाँ पे पांच फ्यूज सेपल्स है इसलिए पांच को ब्रैकेट में रखा है, और पांच फ्यूज्ड पेटल्स भी है। अब एंड्रोशियम के बारे में ध्यान दीजिए, तीन से पांच फ्यूज स्टेमन्स भी यहाँ पे ऑप्शन में हो सकता है, या फिर पांच फ्यूज स्टेमन्स, या फिर दो फ्यूज स्टेमन्स प्लस दो फ्यूज स्टेमन्स प्लस एक स्टेमन, तो ये कुछ भी ऑप्शन में हो सकता है। फिर गाइनोशियम एब्सेंट है इसलिए हमने यहाँ पे जीरो लिख दिया। अब हम फीमेल फ्लावर का Floral Formula लिखते हैं। ये भी ब्रैक्टिएट या फिर ई ब्रैक्टिएट हो सकता है। ये भी एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर है, फीमेल फ्लावर है, यहाँ भी पांच फ्यूज सेपल्स और पांच फ्यूज्ड पेटल्स है। एंड्रोशन पर यहाँ पर भी ध्यान दीजिए, हो सकता है यहाँ ऑप्शन में जीरो रहे या फिर एस टी डी मतलब स्टेमिनोड्स लिखा हुआ हो। फिर जी के पास ब्रैकेट में थ्री क्योंकि ट्राइकार्पेलरी सिनकार्पस कंडीशन है, और थ्री के ऊपर डैश क्योंकि ओवरी इंफेरियर है। तो ये हो गया Floral Formula. अब हम बनाते हैं Floral Diagram. पहले मेल फ्लावर की Floral Diagram बनाते हैं। ये लगा दिया मदर एक्सिस, यह है पांच फ्यूज्ड सेपल्स। एस्टिवेशन हमने क्लियरली नहीं बताया है क्योंकि इट मे वैरी। अगर ब्रैक्ट है यहाँ पे तो आप यहाँ पे सेपल के बाहर ड्रॉ कर सकते हो ब्रैक्ट, और अगर ई ब्रैक्टिएट है तो ये आपको यहाँ पे नहीं निकालना है। फिर अंदर चलिए, यह है पांच फ्यूज्ड पेटल्स। वेलवेट एस्टिवेशन बताने के लिए ये लूप्स लगा दिए हमने। अब अंदर एंड्रोशियम में भी वेरिएशन हो सकते हैं, पांच फ्यूज स्टेमन्स हो सकते हैं जिनमें पांचों एंथर्स भी और फिलामेंट्स भी फ्यूज्ड हो सकते हैं, या फिर दो दो एंथर्स आपस में चिपक कर दो पेयर्स बनाएंगे और एक स्टेमन अकेला होगा। फिर गाइनोशियम यहाँ पे एब्सेंट है इसलिए हमने कुछ भी ड्रॉ नहीं किया है। अब फीमेल फ्लावर की Floral Diagram देखिए, ये लगाया हमने मदर एक्सिस। यहाँ भी मेल फ्लावर की तरह हमने पांच फ्यूज्ड सेपल्स और पांच फ्यूज्ड पेटल्स बनाए हैं हमने।
अब अंदर स्टेमन एब्सेंट रहेंगे तो आपको कुछ नहीं बनाना है। फिर गाइनोशियम देखिए, ट्राइकार्पेलरी सिनकार्पस, ठीक है। और इसमें ये ओव्यूल बनाए हैं हमने जो पैराइटल प्लासेंटेशन दिखाते हैं। हो सकता है ये जो प्लासेंटेशन मैंने ड्रॉ किया है वो एक्साइल लगे आपको, लेकिन ये एक्साइल प्लासेंटेशन नहीं है, पैराइटल प्लासेंटेशन है। अब हम आते हैं इस वीडियो के लास्ट पॉइंट पर, that is the economic importance of Cucurbitaceae family. इस फैमिली के ज़्यादातर मेंबर्स के फ्रूट्स, इनको आप फ्रूट के तौर पे या फिर वेजिटेबल के तौर पे खाते हैं, जैसे खरबूज, तरबूज, कद्दू, लौकी, तुरई, परवल, करेला, ककड़ी एट्सेट्रा। इन सब का बॉटेनिकल नेम और इंग्लिश नेम ये दोनों भी आपको याद रखना है। फिर कुछ बुक्स ने कहा है कि इस फैमिली के कुछ मेंबर्स को ऑर्नामेंटल्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है या फिर उगाया जाता है, जैसे एक्बैलियम, सेकियम और Sicyos. But actually this plants are of minor importance in gardening and they can not be correctly called as ornamentals. फिर कुछ मेंबर्स ऐसे हैं जिनमें मेडिसिनल प्रॉपर्टी है, जैसे Citrullus colocynthis. This plant has been reported to possess a wide range of traditional medicinal uses, including in diabetes, leprosy, common cold, cough, asthma, bronchitis, jaundice, joint pain and in gastrointestinal disorders. और तो और इनके फ्रूट्स और रूट्स का इस्तेमाल स्नेक बाइट के अगेंस्ट किया जाता है। इनके फ्रूट में से एक अल्कलॉइड कोलोसाइंथिन निकाला जाता है। फिर लूफा स्पॉन्ज, इसके बारे में अगर आपने सुना होगा, इसे आजकल बहुत से होममेड साबुन में इस्तेमाल किया जाता है। ये वेजिटेबल स्पॉन्ज या फिर लूफा सिलेंड्रिका, यानी कि जो पतली वाली तुरई या फिर स्मूथ वाली जो तुरई होती है जिसे स्पॉन्ज गॉड कहते हैं, वो जब पूरी तरह से मैच्योर हो जाता है और ड्राई हो जाता है तो उससे ये लूफा स्पॉन्ज बनता है। ये बहुत ही कोर्स होता है और मैच्योर होने पर एक अच्छे स्क्रबर के तौर पे यूज़ किया जाता है। इन सब के अलावा कुछ गॉड्स ऐसे भी है कि जिनके फ्रूट्स से डेकोरेटिव आइटम्स या फिर कंटेनर्स या फिर ऑर्नामेंट्स और तो और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स भी बनाए जाते हैं। So this was all about Cucurbitaceae family. यहाँ पे हम Morphology ऑफ Flowering Plants ये चैप्टर या फिर ये प्लेलिस्ट फिनिश करते हैं।